हेलो गाइस आगाय हूँ फिर से एक बार एक नया वीडियो के साथ तो आज हम लोग आये है मतलब हमारे घर के पास ही एक ब्रिक्स इंडेस्ट्री है मतलब इडवर्टा तो हम लोग सोचा कि आज इडवर्टा को एक्स्प्प्रोर करते है तो सब लोग यह भार्षी देखते ह क्या है उसका अंदर क्या क्या होता है कैसा प्रोसेस होता है यह तो नहीं पता तो मैं भी एक्साइट हूँ जानने के लिए और देखने के लिए कि इडवर्टा के अंदर कैसा है और कैसा दिखने में कैसा होता है अंदर क्या क्या होता है यह सब हम लोग आज एक्सप्लोर क करते हैं चलिए और यह आगे हम लोग इंडस्ट्री के सामने अभी हम लोग के सामने से गुशने वाले तो जा रहे हम लोग अभी और यह रहा इसका एंट्रांस एंट्रांस भी एक पेर है देखे कितना सुंदर है और पेर में देखे जूला लगाया हुआ है जो मेरा दोस्त बेट है अभी तो अभी जा रहा है सामने और यहैं रहा घारिया यह का घारी से इडव फागता कोई वाटर करने से तो ये सब गारी से भी जाता है और को से भी लाता है तो जो लोगं का जोबहार हुआ करते हैं ऑ कमपक ही utilizing और ऐखे तो बिमत्वेटा का एक्थम बॉपर वाला हिस्सा उस पर एक तीशल भी लगया हुआ है यह रहा एक गारी यहां पर लोड हो रहा है जो इट से भर रहा है यह कई पर जाने वाला है मदब डिलिवर होगा एक गारी इट तो हम लोग जा रहे हैं अंदर के तरफ और यह देखिए इट चारों तरफ सिर्फ इटी है और यह देखिए इट के अंदर क्या लिखा है एम बी आई मिंस यहां का इंडेस्ट्री का नाम है इसका शॉर्ट फॉर्म है जो लोगों जैसे यूज करते हैं तो अब यह देखिए सामने की तरफ जा रहे है हम लोग और मेरे साथ है मेरे एक भाई और एक दोस्त तो मेर भाई है ना वह जाने से मेरे साथ बहुत शर्मा रहा था उसको बहुत मुश्किल से लाया है अभी नहीं जा रहे है तो हम लोग थोड़ा फन भी कर रहे है यह देखिए यह इसको बहुत धका के लेके गया हम लोग मतलब वह नहीं जा रहा था उसको यह देखिए देखिए वीडियो कर वीडियो कर वीडियो कर अच्छे से वीडियो कर इसको चलने का स्टाइल तो देखो लगता है किसी से मारवर खाके आया अब हम लोग खुश रहे हैं जहां पे ईट पकने के लिए रखता है तब चूला ही बोल सकते हो इसको और यह देख सकते हैं आप लोग यह है वो जगह जहां पर बहुत सारा इट कच्छा वाला इट यहां पर एक साथ रखा जाता है और फिर इसको उपर से ठक दिया जाता है फिर उसके अंदर बहुत हाई टेमपरेचर डाला जाता है यहां सी इत निकल लिया गया है इसे लिए फिर विए जया जा रहा हूं और यह देखिए मैं लिया यह कोईला जो जालने के लिए उन दर कोईला डाला जाता है ओपर से छोटा चोटा और यह देखिए सामने अब देख सकते हैं यह फे देखें देख सकते हैं यह पर देखके छोटा छोटा और रास्ता जैसा है मतलब वख वो अंदर की व्यक्ता मकंदा है क्योंकि अभी अंजालाया नहीं है यह हैं चिमनी का एक साइड है तो इस साइड का ओपन है एरिया यहाँ से इड्निकल लिया गया है मतलब यहाँ पर कच्छा इड्ड दिया था तो अब यह हम लोग जाएंगे दोसरे साइड में जहाँ पर आभी तो ओपन न neon ऐ किया है उस साइड में मतलब ऐसा ही है बतलब वो ढखा हुआ है उपड़ से और नीचे पूरा एटी एट है तो हम लोग जाने वाले हैं उस साइट में इसको लेके फिर से हम लोग आगें दूसरे साइट और देखें नई आभी भी मूँ फेर कर चल रहा है हाई हाई शरम क्या शरम है लगता है नया दूल्ठन है तो हम लोग जाने वाले हैं अभी इस साइट में यह पर जाएंगे और एटी देख सकते हैं चारों तरफ सिर्फ एटी है अभी हम लोग यह से उपर चरेंगे अब पहले जो दिखाया था वह दूसरे सेट अभी यह दूसरा साइट है अब आभी उपर जा रहे हैं चले हम मेरे साथ और हम लोग पहुंचके अभी उपर और यह देखिए यह पर चारों तरफ उबरा उबरा सा जो पार्ट देख रहे हैं आप लोग को यह सब मतलब होल्स है जो इड़ देके उपर से मिट्टी देके बंद किया हुआ है यह होल से मतलब फ्यूल डाला जाता है वह जलने के लि यहाँ पर नीचे सिर्फ इटी इट है जो उपर से ढग दिया गया है अभी हम लोग पहुंचके चिमनी के एक तुम पास और यह देखिए यह कितना ऊच्छा चिमनी है यह चिमनी एप्रॉक्स 120 फीट का है और आप देख सकते हैं यह कितना बड़ा है और यह रहा इसका यह जगा पर ओपन है तो गाइस आप लोग देखी सकते हैं मैं जितना भी देखा और एक्स्प्लोर किया आप लोगों को सब कुछ दिखाया सोचा था कि चिमनी के अंदर का नजरा भी आप लोगों को दिखाऊंगा लेकिन अफसो स्वापे घुस नहीं पाया हम लोग तो अभी हम लोग यह से निकलने वाले हैं चलते हैं अभी तो गाइस आज का वीडियो यही पर खतम करते हैं और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और ऐसा ही नया नया वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो जूरे रहे हमारे साथ बाइब करे